हे गाइस welcome back कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज मैं आपके लिए ना कपड़े बिना अलमारी के रखने का बहुत ही बढ़िया तरीका लेके आई हूँ, जो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। इसके लिए हमें कोई भी अलमारी की ज़रूरत नहीं है। जहाँ भी चाहें आप इसको टांग सकते हैं और ढेरों घर के कपड़े एक साथ रख सकते हैं। कोई भी खर्चा नहीं है। घर में रखे हुए छोटे मोटे कपड़े से, पुराने कपड़ों से, साड़ी से, पर्दे से, जो भी आपके पास हो, उससे आप इसको बना सकते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पर अपना पुराना पर्दा ले लिया है, जिसका मैं यूज़ नहीं करती थी, ऐसे ही पड़ा था तो मैंने सोचा चलिए इसका कुछ ना कुछ अच्छा सा बना लिया जाता है। तो बिल्कुल इसी तरह से आप साड़ी भी ले सकते हैं, ठीक है? तो देखिए यहाँ पर एक टुकड़ा मैंने इसको कट कर लिया है, मेरे पास यहाँ पर दुपट्टा पड़ा था, या आप साड़ी ले लीजिएगा। इस तरह से आपको कट कर लेना है और इसकी लंबाई चौड़ाई आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं। मतलब ज़्यादा लंबा चाहिए तो ज़्यादा लंबा कट कर लीजिए और छोटा बनाना है तो छोटा कट कर लीजिए। ये आपके ऊपर है कि आप इसे कितना बड़ा बनाना चाहते हैं। तो इस तरह से नीचे कट कर लिया है, डबल फोल्ड है, डबल कपड़ा है ये, ठीक है? तो ये ना कपड़ा थोड़ा सा हल्का था, इसलिए मैंने डबल फोल्ड करके लिया है। आप अगर चाहें तो अगर आपका कपड़ा थोड़ा हैवी है, जैसे पर्दे का होता है तो ज़रूरत नहीं है। और इस तरह से देखिए, इसको पहले आपको नाप लेना है। ये देखिए, मैं नाप ले रही हूँ। ये देखिए, यहाँ बीच में आपको रखना है इसको और नापते हुए चले जाना है। और इस तरह से जब आप नापेंगे ना तो साथ ही साथ पिन भी लगाती जाइएगा, जिससे आपको ना सिलाई करने में बहुत ही ज़्यादा आसानी रहेगी। ठीक है तो ये देखिए चारों ओर से मैं क्या करूँगी इस तरह से, ये मैं नाप के आपको इसलिए दिखा रही हूँ जिससे आप अच्छे से समझ जाएँ कि इसको कैसे करके हमें नापना है और कैसे करके लगाना है। तो ये देखिए यहाँ पर ये आ गया और बस फटाफट से क्या करना है, सिलाई को लगा देना है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखा दे रही हूँ कि किस तरह से आपको सिलाई यहाँ पर करनी है। तो नीचे जो हमने कट किया था उसको हम नीचे रख देंगे और पर्दे को इस तरह से ऊपर रखना है और जैसे मैंने बताया था सेम उसी तरह से आपको सिलाई को लगाते चले जाना है। ये देखिए, चलिए मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखिए मैंने यहाँ पर इसको बनाकर तैयार कर लिया है और चारों ओर से बढ़िया से एक मजबूत सिलाई लगा ली है जिससे बिल्कुल भी उधड़ेगा नहीं। ये देखिए इस तरह से मैं सीधा करके दिखा रही हूँ आपको, जिससे आप अच्छे से समझ जाएँ। और ये जो बीच में हमारे आया है ना, यहीं से हम सारे कपड़े इसमें रखने वाले हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरह से ये हमारा बनकर तैयार हो गया है। आई होप आपको अच्छे से दिख रहा होगा और अच्छे से समझ भी आ रहा होगा कि मैंने इसको किस तरह से सिला है। तो चलिए थोड़ा लंबा करके भी दिखा देती हूँ। ये देखिए ये आएगा इसका लुक और यहाँ बीच में हमें कपड़े रखने हैं। ठीक है, जितने भी आप चाहें, बहुत ही बढ़िया है, इसको जरूर से बनाइएगा, बहुत जल्दी बन जाता है। और ये जो बीच की साइड आप खुली हुई देख रहे हैं, आप यहाँ पर कोई भी लेस वगैरह लगा सकते हैं, सुंदर सी, बहुत अच्छी अच्छी सी आती हैं। या फिर आप चैन लगा लीजिए खोलने और बंद करने के लिए, ये अच्छे से पैक हो जाएगा। और ये जो ऊपर वाली साइड देख रहे हैं ना, ये अभी खुली हुई है, देख ही पा रहे होंगे आप। अब इसका हमें क्या करना है, ये जरा थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिए कि मैं यहाँ पर इसको कैसे बनाने वाली हूँ।
तो ये देखिए यहाँ पर ये ऊपर वाली साइड है, नीचे तो हमने कपड़ा लगा दिया, तो इसको इस तरह से हमें रख लेना है और रखने के बाद ये देखिए इस तरह से फोल्ड करना है। तो यहाँ पर बस आप ध्यान से देख लीजिए, एक प्लेट डालनी है जिससे कि ये जो कपड़ा है ना वो छोटा हो जाए। तो ऊपर से ये छोटा हो जाएगा और नीचे से चौड़ा हो जाएगा, जिससे हम बहुत सारे कपड़े इसके अंदर रख सकते हैं। तो ये एक वाला इधर वाला जो पार्ट है वो सेट हो गया है और बिल्कुल इसी तरह से ना हम इधर वाला भी कर लेंगे। ये देखिए, तो ये दो हमारी पॉकेट तरह के बन गई हैं, मतलब इससे कपड़ा ना कम हो जाएगा। ये देखिए बहुत सारा कम हो गया ना, बिल्कुल आधे का आधा रह गया है। अब यहाँ पर देख रहे हैं ना, आपको एक सिलाई लगा देनी है। अच्छा, लंबाई आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, ज्यादा लंबा चाहिए आपको तो फिर आप इतना ही रहने दीजिए और छोटा चाहिए तो आप यहाँ से ऊपर से कट भी कर सकते हैं। तो आज का ये वीडियो अगर आपको जरा सा भी हेल्पफुल लग रहा हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप इसको बिना अलमारी के कहीं भी टांग सकते हैं, बाथरूम में टांग सकते हैं, जहां कहीं खुट्टी हो वहां टांग सकते हैं। आप इसको अपनी अलमीरा के अंदर भी टांग सकते हैं। कुछ लोग होते हैं ना जो किराए वगैरह पे रहते हैं तो फिर उनके पास अलमीरा वगैरह नहीं होती, उनके लिए तो बहुत ही अच्छा है। बच्चे घर से पढ़ाई करने के लिए बाहर जाते हैं तब हम उनके लिए कोई चीज, अ, मतलब ऐसी देना चाहते हैं कि उसमें जो कपड़े वगैरह रख सके, तो उस टाइप के लिए बहुत ही बढ़िया है। आप इसको एक बार जरूर से ट्राई कीजिएगा। अब देखिए इस तरह से मैंने पिन लगा दी है। पिन लगाने के बाद मैं क्या करूंगी, इस तरह से सिलाई कर लूंगी। इसको इतना मजबूती से बनाना मैं आपको बता रही हूँ ना कि आप मतलब इस पे कितना भी कपड़ा लाद देंगे ना, कहीं से भी ये टेढ़ा मेढ़ा नहीं होगा, कहीं से भी ये झुकेगा नहीं। तो ये देखिए मैंने इसको इस तरह से सिल लिया है और हम इस तरह से कट कर देंगे। और चलिए अब दिखाती हूँ मैं कि ये किस तरह से बना है। ये देखिए, ये यहाँ पे पिन जो है मैं इसको निकाल लेती हूँ और ये हमारा यहाँ पर बनकर तैयार हो गया है। लेकिन अभी थोड़ा सा काम और रह गया है, वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए यहाँ पर लिया है मैंने हैंगर, कोई भी हैंगर ले सकते हैं जो भी आप यूज ना करते हो। तो ये वाला है ना, इसमें हल्का हल्का सा जो जंग आने लगा था तो मैंने उसको अच्छे से साफ कर लिया। इसके बाद मैं इसी का यूज कर रही हूँ। आप चाहे तो प्लास्टिक के जो होते हैं ना वो भी ले सकते हैं, लेकिन ये वाला कर लेंगे ना ये बहुत ही ज्यादा मजबूत रहता है। तो ये देखिए इस तरह से हमें सेट कर लेना है। तो ये देखिए बिल्कुल बढ़िया से ये सेट हो गया है। और सेट होने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर एक सिलाई और मार देनी है। ये देखिए यहाँ पर सिलाई सीधा सीधा लगा देंगे जिससे ये अच्छे से फिक्स हो जाएगा और जहां भी चाहें आप इसको लटका सकते हैं। आप इसका जब फाइनल लुक देखेंगे ना तो आपको बहुत पसंद आएगा। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको इसमें सिल दिया है। अब ये कहीं से खुलने वाला नहीं है।
और अगर आप हैंगर नहीं लगाना चाहते तो इसी तरह से कपड़े को फोल्ड कर लीजिएगा और यहाँ पर ना आ, कोई डोरी वगैरह हो उसको लगा लीजिएगा, ठीक है। लेकिन ये वाला बहुत अच्छा रहता है, एकदम मजबूत रहता है। और इस तरह से मैंने कार्डबोर्ड लिया है, इसको टुकड़े को हमें कट कर देना है। आप चाहें तो इसकी जगह पे जो एग्जाम बोर्ड होते हैं ना उनका भी यूज कर सकते हैं, या कोई भी ऐसी चीज जो थोड़ी सी मजबूत हो उसका आप यूज कर लीजिए। किस तरह से रखना है चलिए दिखाती हूँ। ये देखिए, यहाँ पर हम ऐसे इसको फंसा देंगे। तो इसको मैंने बढ़िया से यहाँ पर फंसा दिया है और फंसाने के बाद इसको आप कहीं भी लटका दीजिए। तो अच्छे से मैं फंसा देती हूँ। ये देखिए इस तरह से ये बॉक्स जैसा बन के तैयार हो जाएगा, तो आप देख ही सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको लटका कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितना ज्यादा सुंदर लग रहा है और इसका फाइनल लुक कुछ इस तरह से आने वाला है। ये देखिए कहीं से भी न टूटेगा, न फूटेगा, न लटकेगा, न टेढ़ा होगा। ये देखिए यहाँ पर आप अपने कपड़े जितने मर्जी चाहे उतने कपड़े रख सकते हैं, बच्चों के रख सकते हैं। तो चलिए मैं ना आपको रख के भी दिखाती हूँ कि कैसा लगेगा ये। तो इसे मैंने अपने बच्चों के लिए बनाया है। छोटे मोटे जो कपड़े होते हैं वो रख ले, या कोई भी ऐसी चीज जैसे कि ब्लाउज वगैरह हो गए, है ना, हमारी लेगिंग वगैरह हो गई, तो वो इस तरह से आप इसमें रख सकते हैं। बहुत ही बढ़िया है, कोई भी धूल गंदगी इसके अंदर नहीं जाने वाली है। ये देखिए मैं यहाँ पे अपनी कुर्ती वगैरह आपको रख के दिखा रही हूँ। और इसका सबसे अच्छा फायदा ये है ना, कहीं भी इसको टांग लीजिए, बाथरूम में या दरवाजे के पीछे, जहां पे भी आपको लगता है वहां टांग लीजिए। और यहाँ पर ना इस तरह से अगर चैन आप लगा देंगे तो ये पूरा का पूरा पैक हो जाएगा। मैं इसको ना थोड़ा सा खुला हुआ ही बना रही हूँ। ये देखिए और भी अपने कपड़े रख के मैं आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ। इसमें जो हमने हैंगर लगाया है ना, ये इतना मजबूत होता है कि कहीं से भी ये बिल्कुल भी टेढ़ा मेढ़ा नहीं होता है। कितने भी कपड़े रख लीजिए बिल्कुल भी झुकता नहीं है। ये देखिए मैंने कितने सारे यहाँ पर कपड़े रखे हैं, ऊपर तक पूरा भर गया है ये। और इसमें जो ऊपर की जगह खाली बची है ना, इसमें और भी कपड़े रख जाएंगे। तो इसी तरह से आप इसमें बुक्स वगैरह भी रख सकते हैं, जो भी डेली यूज का सामान वगैरह है वो भी रख सकते हैं, सॉक्स वगैरह भी रख सकते हैं। और आप चाहें तो इसे और अच्छे से सजा भी सकते हैं, जैसे जैसे आपको सजा मिले। मैंने एकदम सिंपल तरीका आपको बताया है जिसे आपको बनाने में कोई भी परेशानी नहीं होगी। और आप देख ही सकते हैं कितने सारे कपड़े यहाँ पर रखे हुए हैं। आप बिल्कुल इसी तरह से छोटे साइज का भी बनाकर तैयार कर सकते हैं, अपनी अलमीरा के अंदर भी इसको लटका सकते हैं। देखा होगा ना अपने अलमीरा में जगह कम पड़ जाती है तो फिर हमें इधर उधर कपड़े रखने पड़ते हैं। तो इस तरह से छोटे छोटे बना लीजिए और उन्हें लटका लीजिए अपनी अलमीरा के अंदर, बहुत ही अच्छे लगते हैं देखने में। आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर से शेयर कर दीजिएगा। हम आपके सपोर्ट की वजह से ही ढेर सारे वीडियोस बनाते हैं, लोगों को कुछ नई चीज सिखाने की, बताने की कोशिश करते हैं। तो शेयर करना मत भूलिएगा, कमेंट करना मत भूलिएगा, कहाँ किस शहर से ये वीडियो देख रहे हैं जरूर बताइएगा। और नेक्स्ट वीडियो में किस पे बनाऊं ये भी जरूर बताइएगा। Bye bye everyone and thanks for watching. Bye bye.